बिहार बिधान सभा में मान्या मिख्यमंत्री निटीश कुमार जी ने जो स्तेटमेन दिया है महिलाओ को लेके ओ स्तेटमेन बहुत ही दुखदायग है और पाबलिक प्लेटफॉर्म में ऐसा सीजे बोलना बहुत ही पिरादायग है लेकिन ये पहला मौका नहीं है आज लगाटार एक साल का अंदर में निटीश कुमार जी ने ऐसा स्तेटमेन दे रहा है जिससे अगर आप देखते है उससे आपको लगेगा कि कही ना कही निटीश कुमार जी ने अपना मानसिक संतुलन खो दिया है ये एक प्रकार से बिमार मना जाते है और जीबन में हर किसी बैक्ति का भी ऐसा हो सकता है मैं इसको बहुत ज़्यादा असभाविक नहीं बताऊंगा ऐसा दोर से लोग गुजरता है कभी कभी मेंटल ब्रेकडाउन हो जाता है ट्रित्मेन का जरूरद होता है रेश्ट का जरूरद होता है और मेरा ये बिंटी है जेदी यू का लोगों को लीडर्शिप को कि आप लोग थोरा सा निटीश कुमार जी को रेश दीजिए और उनका जो भी इलाज होना साहिए वो इलाज भी करवाईए शिप्मिनिस्तर का जो कुर्सी है और बहुत ही सेंसिटिव होता है बहुत सारा निनने लेना परता है जिसके लिए मनसिक रूप से अब हमेशा सक्तिसाली रहना परता है मेरा लगता है निटीश कुमार जी अभी ओ हालत में नहीं है उनको बिश्राम देना साहिए और उनका अच्छा से इलाज भी होना साहिए मेरा विश्वाज है ओ ठीक भी हो जाएगा और ऐसा भासा बिधान सभा में और कभी बैवहर ना हो उसके लिए भी हमें सब धनी और बाकी सारे बैवस्ता लेना साहिए